Hey guys, welcome to Education key86। दोस्तों आज रुख करते हैं पश्चिम बंगाल की तरफ। जी हाँ दोस्तों, जहां पर मेडिकल ऑफिसर्स के लिए निकली हुई है कुछ भर्तियां, जिनके बारे में हम आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो सरकारी नौकरी पाने का ये सुनहरा अवसर है उन छात्रों के लिए जिन्होंने अपना क्वालिफिकेशन मेडिकल के लिए कर रखा है। जानेंगे कौन-कौन से पोस्ट के लिए यहाँ वैकेंसी है और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी ले जाकर आपको दिखलाएंगे कि ये वैकेंसी, अ, कितने पदों के लिए निकली हुई है। चलिए उससे पहले इसका जो न्यूज़ आया है उसे जानते हैं और ये न्यूज़ आया है हिंदुस्तान खबर में। और इस न्यूज़ को जानने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को इस सब्सक्राइब कर, कर, कलर के रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करते ही एक बेल का नोटिफिकेशन आएगा, उसे भी दबा लें ताकि हर वीडियो का पल पल का खबर आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों बेल के आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, अन्यथा कोई भी नोटिफिकेशन आप तक नहीं जा पाएगा। ठीक है, चलिए अब मैं आपको लेकर चलता हूं इसकी न्यूज़ पे जो कि अपडेट किया गया है हिंदुस्तान खबर में कि पश्चिम बंगाल को चाहिए बारह सौ सैंतालीस Medical Officer। जी हाँ, बहुत ही बड़ी पोस्ट में यहाँ निकली हुई है मेडिकल कैंडिडेट के लिए। देखिए अगर आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना चाहते हैं तो W W W dot W B H R B dot in पे जाके मैं आपको इस वेबसाइट पे ले चलूंगा और आपको दिखलाऊंगा कि क्या है इस वैकेंसी में, कौन-कौन से छात्र भर सकते हैं इस फॉर्म को। जैसे इस न्यूज़ को जान लें कि west bengal health recruitment board ने health and family welfare department ने Medical Officer के कुल बारह सौ सैंतालीस पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। ये पद विभिन्न हेल्थ इंस्टीट्यूट से भरे जाएंगे। उम्मीदवार इन पदों के लिए सत्रह जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक, देखिए सत्रह जनवरी यानी कि आज हो चुका है चौदह जनवरी और आप सभी को मकर संक्रांति की शुभकामनाएं भी हैं बहुत सारी। ठीक है, तो सत्रह जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक आवेदन अपना ऑनलाइन कर सकते हैं और एमबीबीएस एवं संबंधित विशेषज्ञता यानी कि जो भी स्पेशलाइजेशन है अपने एमबीबीएस के साथ, जैसे कि पीजी डिग्री डिप्लोमा प्राप्त कर चुके हैं उम्मीदवार, उनको वो भी आवेदन कर सकते हैं। जिसकी आयु सीमा यहाँ बताई गई है चालीस वर्ष मिनिमम है ना, मैक्सिमम माफ कीजिएगा, मैक्सिमम आपके चालीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लॉगिन कीजिएगा इस पे और आवेदन कर सकते हैं इस वेबसाइट पे जाके। चयन शैक्षणिकता योग्यता जो है आपकी जो है यहाँ पे इंटरव्यू से होगा। सामान्य एवं ओबीसी के लिए आवेदन शुल्क दो सौ दस रुपये लग रहे हैं और जो एससी एसटी कैंडिडेट हैं उनके लिए फ्री है। जहां पे आपकी शुरुआती वेतन मान्य हो गए पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये और बयालीस हज़ार रुपये तक भी हो सकती है, आपके क्वालिफिकेशन के ऊपर ये डिपेंड करता है। यहाँ पे एक चीज़ और लिखा गया है कि चार सौ पचास पद भरेगा कर्मचारी राज्य बीमा, ये कुछ और न्यूज़ है, माफ़ कीजिएगा। ठीक है, अब यहाँ पे, अ, ये जो पोस्ट निकला है दोस्तों हिंदुस्तान खबर के अनुसार, इसकी पुष्टि करने के लिए मैं आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाना चाहता हूँ, जो कि आपके लिए यहाँ पे मैंने खोल रखा है। देखिए आप यहाँ पे ऑफिशियल इसके वेबसाइट पे आइएगा और ये जो लिंक चल रहा है ये देखिए Recruitment of the post medical officer specialist, ठीक है। तो इस लिंक पे क्लिक करना है आपको, ये आपको उस पेज पे ले जाएगा जहां पे हर स्पेशलाइजेशन के लिए यहाँ पे वैकेंसी दिया हुआ है। और ये देखिए recruitment of the post of the medical officer specialist, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही ये देखिए ये सारे पोस्ट हैं यहाँ पे, post for the general medicine, general surgery, gynae obstetric, anaesthesia, ophthalmology, dermatology, pathology, ये सारे बायोकेमिस्ट्री, माइक्रोबायोलॉजी, ठीक है, इन सारे पोस्ट के लिए आप अलग-अलग जिस भी पोस्ट में स्पेशलाइजेशन है आप इस पोस्ट को भर सकते हैं। चलिए किसी एक को मैं ओपन करता हूँ। सपोज जनरल मेडिसिन को ही ओपन कर लिया मैंने, तो उसका एडवर्टाइजमेंट जो दिया हुआ है यहाँ पे, इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा जो भी छात्र छात्राएं हैं यहाँ पे इसको अप्लाई करने के लिए। देखिए 15,600 से 42,000 तक की आपकी पे स्केल हो सकती है इसके लिए, तो बहुत अच्छी पोस्ट है शुरुआती इन फ्रेशर्स के लिए। देखिए जो मेडिसिन के लिए टोटल पोस्ट है संतानवे, तो जो भी कैंडिडेट हैं यहाँ पे जनरल मेडिसिन के लिए अप्लाई करने के लिए, माफ़ कीजिएगा यहाँ पे 156 है ये, और जो भी हैं कैटेगरी वाइज यहाँ पे सीट डिस्ट्रीब्यूट किया गया है आप लोगों को। तो इन सभी पोस्ट के लिए आप लोग जल्द से जल्द अप्लाई करें। 1247 पोस्ट है, बहुत ही अच्छी पोस्ट है सारे के सारे, और जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं हर पोस्ट के लिए तो आप अप्लाई कर सकते हैं इन सभी वैकेंसीज के लिए, ठीक है। अप्लाई करने का जो लिंक है ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वैसे आप यहां से भी डायरेक्ट अप्लाई करके जा सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट संख्या जो है ये डाउनलोड एडवर्टाइज कर लीजिएगा, ये आपका 6001 2018 ये संख्या है आपका, इसको नोट कर लीजिएगा और इसको ही डाउनलोड करके आप लोग एडवर्टाइजमेंट को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। जो भी Medical Officer बनने के लिए, जो भी Medical Officer स्पेशलिस्ट बनने के लिए अगर अग्रसर है तो इस फॉर्म को ज़रूर भरिएगा, ठीक है। और इसके लिए मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि ये आपके वेस्ट बंगाल के लिए है वैकेंसी, और अदर स्टेट के भी कैंडिडेट जो चाहते हैं Medical Officer बनना वो अप्लाई कर सकते हैं, उनके पास अगर ये सारी डिग्रियां हैं जो कि एडवर्टाइजमेंट में दिया हुआ है। चलिए किसी एक एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करते हैं, क्वालिफिकेशन जान ही लेते हैं कि आखिर क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है यहाँ पे। जैसा कि मेडिकल में यहाँ पे एमबीबीएस मांगा गया है, पर देखिए मैं आपको दिखलाना चाहूँगा यहाँ पे, देखिए यहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है आपके सामने इसका नोटिफिकेशन। आपको क्या करना है, पहले इस नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ लेना है। ये देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका, यहाँ पे मैं दिखलाना चाहूँगा। ये देखिए यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है यहाँ पे इसका डेट है दोस्तों, 17 तारीख से पहले आप इसे अप्लाई कर लीजिएगा, अन्यथा डेट चला जाएगा। क्वालिफिकेशन की बात करें देखो तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन दिया हुआ है आपका, MBBS degree included the first schedule और सेकंड शेड्यूल और part two of the third schedule of the Indian Medical Council Act 1956। देखिए आपको एमबीबीएस तो मांगा गया है, यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, मेडिकल के लिए है सारे की सारी वैकेंसी है और यहाँ पे आप सभी इसे अप्लाई कर सकते हैं जो भी छात्र हैं वेस्ट बंगाल से और आउट ऑफ बंगाल के भी कैंडिडेट इसे अप्लाई कर सकते हैं जिनकी उम्र सीमा है 40 वर्ष से कम। जी हाँ दोस्तों, और ये आपका एज क्राइटेरिया जो है ये मापा जाएगा 1 जनवरी 2018 से ही, ठीक है। अब ये जो इसमें पार्ट्स हैं, सारे के सारे पोस्ट हैं जो, इन सभी पोस्ट का वैकेंसी देख लीजिएगा। टोटल वैकेंसी आपका लगभग बारह सौ सैंतालीस पदों के लिए है और आपका जो पे स्केल है पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये से बयालीस हज़ार रुपये तक का है, हो सकता है। चलिए दोस्तों, तो ये न्यूज़ आप तक पहुंचानी थी सबसे पहले और हमारे साथ यहाँ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।